नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince education point पर। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी जीडी कांस्टेबल के 2023-24 के एग्जामिनेशन के बारे में, जो कि एग्जाम आप सभी का 20 मार्च 20 फरवरी से लेकर स्टार्ट है और 12 मार्च तक आप सभी का एग्जाम जो है चलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, तो उसके बारे में हम बात करने वाले हैं कि उसके एडमिट कार्ड जो है आ चुका है, नहीं एडमिट कार्ड स्टेटस आ चुके हैं और जिन रीजन्स के आ चुके हैं उनके बारे में बताऊँगा, जिनके नहीं आए हैं उनके बारे में बताऊँगा और जिनका कब तक आ जाएगा उनके बारे में भी बताऊँगा। तो देखिए, आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। अगर आप लोगों को एसएससी जीडी कांस्टेबल का फॉर्म आपने डाला हो, अगर आप लोग चेक करना चाहते हैं तो आप वीडियो को कंप्लीट देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, जब आप अपना फॉर्म फिलअप किया होगा तो उस टाइम पे आपने तीन एग्जाम सेंटर जो है फिल किए होंगे। कितने? तीन एग्जाम सेंटर आपने फिल किए होंगे, जिसमें कि आपको ये पता होगा कि आपने एग्जाम सेंटर अपना किस स्टेट में डाला है, कहाँ पे डाला, आपको ये पता होना जरूरी है। ठीक है, उसी हिसाब से आपको चेक करना होता है कि आपको जिस रीजन में आप लोग अपना एग्जाम सेंटर डालते हो उसी रीजन में जाके आपको चेक करना पड़ता है। भले ही आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं, इस बात से कोई मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो चेक करना पड़ता है वो चेक करना पड़ता है जहाँ पर अपना एग्जाम सेंटर आपने डाला होगा। ठीक है, तो बात करते हैं सबसे पहले, अगर आपने दिल्ली उत्तराखंड और दिल्ली उत्तराखंड और राजस्थान में अगर आपने डाला है तो आपको Northern Region में अपना चेक करना है। ठीक है भाई, क्लियर। अगर मैं बात करता हूँ, अगर आपने जो है उत्तर प्रदेश एंड बिहार में अपना एग्जाम सेंटर डाला हो तो आपको Central Region में चेक करना पड़ेगा। ठीक है, अगर मैं बात करना चाहूँ, अगर आपने अपना एग्जाम सेंटर जो है, ठीक है, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, उड़ीसा, झारखंड, अंडमान निकोबार, ठीक है, आइसलैंड, इनमें अगर आपने एग्जाम सेंटर डाला है तो आपको Eastern Region में चेकआउट करना है। और अगर आपने अपना एग्जाम सेंटर जो है महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा या यूनियन टेरिटरी जो कि दमन द्वीप, हवेली देख सकते हैं आप लोग, तो अगर यहाँ पे डाला है तो आपको Western Region में जाके चेकआउट करना है। अगर आपने अपना एग्जाम सेंटर आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु और पुदुचेरी में डाला है तो आपको अपना जो है Southern Region में जाके चेकआउट करना है। और आपने अपना exam centre Jammu and Kashmir, Punjab, Haryana, Himachal Pradesh, Chandigarh, उत्तर हिमाचल प्रदेश में अगर आपने यहाँ पे डाला है तो आपको जो है North West Region में जाके चेकआउट करना पड़ेगा। और आपने अगर एग्जाम सेंटर जो है के के आर यानी कर्नाटक, केरला और लक्षद्वीप में अपना एग्जाम सेंटर डाला है तो आपको जो है कर्नाटक के के आर रीजन में जाके चेक करना पड़ेगा। ठीक है, अगर आपने अपना एग्जाम सेंटर जो है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, मसी असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा में अपना एग्जाम सेंटर डाला है तो आपको North East Region में जाके चेकआउट करना पड़ेगा। इसी तरीके से मैं आगे आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने अपना एग्जाम सेंटर मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में डाला है, ठीक है, यानी मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में डाला है तो आपको MPR Region में जाके चेकआउट करना है। और अगर आपने बस इतने ही रीजन है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये कुछ रीजन्स थे जिनको आपको ये पता चल चुका होगा कि आप आपको किस रीजन में जाके चेक करना है। ठीक है, क्योंकि अभी मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि एक मिनट आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, रीजन वाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, मतलब जिस भी रीजन्स में आपने अपना एग्जाम सेंटर डाला उसी रीजन में जाके आपको चेक करना है। मान लो अगर आप Eastern Region से हो तो Eastern Region वाले इस पर क्लिक करेंगे, के के आर वाले इस पर क्लिक करेंगे, साउदर्न वाले इस पर करेंगे, तो इस तरीके से आपको जो है क्लिक करना है। मान लो मैं के के आर पर भी क्लिक करता हूँ फिलहाल। ठीक है, जैसे कि मैं के के आर पर क्लिक करता हूँ और के के आर पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आपके जो एडमिट कार्ड हैं के के आर वालों के आ गए हैं। ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ठीक है, के के आर वालों रीजन आ चुके हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पे अच्छे से देख पा रहे होंगे यहाँ पे इस लाइन में। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ, अच्छी तरह से इसको देखने की कोशिश करेंगे आप लोग। यहाँ पे लिखा हुआ click the how click here to now the application status. यहाँ पे देख सकते हैं candidate status constable in GD central arm police forces CAPF SSA, ठीक है, and rifleman GD in Assam rifle examination 2024 held from, यानी कि 20 आप लोग देख सकते हैं कितने तारीख से स्टार्ट है, 20 फरवरी 2024 से लेके यहाँ पे जो आपका एग्जामिनेशन की डेट रखी गई है वो आपकी सात तीन यानी कि सात मार्च तक आपका एग्जाम होने वाला है। पहले आपका 12 मार्च तक रखा गया था, लेकिन अब जो है 7 मार्च तक आपका एग्जाम यहाँ पे होने वाला है, जो कि आप लोग यहाँ पे अच्छे से देख सकते हो, जिससे कि आपको एग्जाम डेट भी क्लियर हो गई, ठीक है। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है सिंपली, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अच्छी तरह से, ठीक है। अगर आपने अपना एग्जाम सेंटर इस इस रीजन में डाला, मतलब के के आर में अगर आपने डाला हो तो इस तरीके से चेक करना है। सिंपली आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर डालना पड़ेगा, देन आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो इस कॉलम में आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करोगे। उसके बाद यहाँ पे सिंपली आज को टिक करोगे और यहाँ पे देख सकते हैं चेक your application status पे क्लिक करोगे तो आपके एग्जामिनेशन के सेंटर की डिटेल आ जाएगी कि आपका एग्जाम सेंटर किस सिटी में पड़ा है और किस डेट को पड़ा है, ये आपको पता चल जाएगा, ठीक है भाई। इसी तरीके से आप लोग अपने यानी कि नाम के थ्रू भी यहाँ पे कर सकते हो, जैसे मैंने अभी पता है नाम डाल के, पिताजी का नाम डाल के और डेट ऑफ बर्थ डाल के भी अपना सर्च पे क्लिक करके कर सकते हो, ठीक है भाई। ये दोनों तरीके से आप लोग करना चाहते हो तो कर सकते हो। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा जिसमें आपको ये पता चल जाएगा कि आपका एग्जाम सेंटर किस सिटी में है, लेकिन प्रॉपर जो एडमिट कार्ड होता है वो आपका एग्जाम डेट से चार दिन पहले ही आता है। कितने दिन पहले आता है आपका, फोर डेज पहले आता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ये आपका हो गया के के रीजन का। इसी तरीके से मैं अगर आपको बताना चाहूँ Southern Region वाले, तो सिंपली Southern Region वाले भी इस तरीके से क्लिक करेंगे। भाई मैं आपको जो भी रीजन यहाँ पे एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Southern Region का आ चुका है, तो हम सिंपली Southern Region पे क्लिक करेंगे और Southern Region की डिटेल आपको इस तरीके से यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, ठीक है। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और इस पर सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपके एग्जामिनेशन के सेंटर की डिटेल आप सभी के सामने आ जाएगी, ठीक है। मतलब कहाँ पे आपका एग्जाम सेंटर है, कहाँ पे नहीं है, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। इसी तरीके से अगर मान लो मैं यहाँ पे चेक करता हूँ Central Region में जाके, तो मैं जैसे Central Region में चेक करूँगा, ठीक है, तो देख सकते हैं मैं Central Region में इस टाइम पर आ चुका हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं अभी कोई भी अपडेट यहाँ पर Central Region की नहीं दिखा रहा है, ठीक है। मतलब अभी Central Region का अभी एडमिट कार्ड कोई भी यानी स्टेटस जारी नहीं किया गया है, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से आप लोग अपना Northern Region पे क्लिक करेंगे, North West Region पे, तो North West Region पे भी नहीं आएगा, ठीक है। मतलब अभी केवल केवल एस एस आर और के के आर रीजन का ही अभी आया है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। जैसे कि आप एन आर रीजन पे क्लिक करते हो तो एन आर रीजन पे भी आपको यहाँ पे कोई भी अपडेट नहीं दिखाएगा, ठीक है। तो ये ये आपको इस तरीके से आपको मतलब चेक करने का जो तरीका है तो वो तो आपको इसी तरीके से चेक करना है। लेकिन एक बात मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन जो भी आएगा उसमें आपको यहीं पर आपको अपडेट मिलेगी, ये चीज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ, ठीक है ना। और जो मैं आपको लिंक दे दूंगा, ठीक है, जैसे जैसे मान लो अभी दो तीन दिन बाद अगर कोई और लिंक एक्टिवेट होते हैं तो वो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ठीक है ना। अगर आप इस वीडियो को बाद में भी देखते हैं तब क्लियर। लेकिन आपको मैं बताना चाहूँगा, अब आप पूछेंगे भाई जिनके अभी तक नहीं आए हैं उनके कब तक आ जाएंगे, ठीक है। बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। बीस तारीख से आपका पेपर है, कितने तारीख से, बीस फरवरी से आपका पेपर है। और जी आपके एडमिट कार्ड जो है कब तक आ जाएंगे, यानी एडमिट कार्ड स्टेटस जो है, यानी कि इसके जो सेकंड वीक है, मतलब आपका जो सेकंड वीक होगा ना, इसका इस मंथ का जो आपका सेकंड वीक होगा, इसमें आपके सेकंड वीक में सभी के आ जाएंगे, ठीक है। मतलब अगर मैं बात करना चाहूँ तो देखिए दस तारीख के एवरेज आप लोग समझ लीजिएगा कि दस तारीख तक सभी कैंडिडेट के आना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। मतलब ऑलमोस्ट सभी कैंडिडेट के आ जाएंगे, जिसमें भी जितने भी रीजन्स हैं ऑल ओवर इंडिया में, सभी रीजन्स के आपको यानी कि दस तारीख के समथिंग आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अभी अगर आप लोग देख रहे हैं और परेशान हो रहे हैं तो परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, बिकॉज आप सभी का एग्जाम जो है कितने तारीख से, बीस फरवरी से एग्जाम है, तो आप लोगों का यानी कि आना तो यानी पाँच तारीख के बाद ही आना स्टार्ट हो जाएंगे, पाँच छः सात में ही। लेकिन मैं आपको सभी रीजन्स की अगर मैं बात करूँ तो सभी रीजन्स के जो है वो दस फरवरी दो हज़ार चौबीस तक आपका एडमिट कार्ड जो है कंप्लीट तरीके से आ जाएगा। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रख लेनी है, ठीक है। बस बाकी और कोई भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। जैसे ही आएगा मैं आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म भी कर दूंगा कि आपके सभी के लिंक एक्टिवेट हो चुके हैं। और अगर आप इसको वीडियो को दस तारीख मतलब जब भी लिंक एक्टिवेट हो जाता है और तब उस वीडियो को देखते हैं तो आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके एक बार आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करें, ठीक है भाई, क्लियर। मतलब जैसे जैसे लिंक एक्टिवेट होते जाएंगे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट आपको उसका मिल जाएगा, ठीक है ना। तो मैंने आप सभी को बता दिया है। आई होप मेरे हिसाब से अपडेट आपको जो भी जानकारी दी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर अपने दोस्तों में कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।